Hello and welcome friends, Python सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो Python प्रोग्रामिंग की है। Python प्रोग्रामिंग में खास क्या सीखेंगे आइए आपको बताता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं ये ब्लैंक पेज मैंने लिया हुआ है। क्या स्ट्रिंग को कॉन्कैटिनेट कराया जाता है Python में, और अगर कराया जाता है तो वो वे क्या हो सकता है, वो तरीका क्या है। इस फाइल को मैंने पहले ही सेव कर रखा है, ये देखिए यहाँ पे 4u.py के नाम से पहले ही सेव कर दिया है। अब यहाँ पर कुछ कोड लिखते हैं, लाइक मैं यहाँ पे लिख देता हूँ लाइक स्ट्रिंग 1 लिखता हूँ, स्ट्रिंग 1, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया स्ट्रिंग 1, ओके, और यहाँ पे is equal to लगाया। अब यहाँ पर मैं नेम लिखूंगा। अब ये दिनों के नाम हो सकते हैं, महीनों के नाम हो सकते हैं, या मेरे दोस्तों के भी नाम हो सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ एक नाम, ठीक है, तो ये नाम लिख दिया, एंटर करके नीचे आए। अब यहाँ पे देखिए दूसरा स्ट्रिंग भी लिख रहा हूँ, ठीक है। अब ये स्ट्रिंग के बजाय कुछ और भी दे सकते हैं, यहाँ पे नेम भी लिखा जा सकता है, नेम 1, नेम 2 या कुछ इसके अलावा और भी, ठीक है। तो यहाँ 2 लिख देता हूं। अब is equal to लगाया, अब यहाँ पे लिख देता हूं मैं सचिन, तो ये लिख दिया दूसरा नाम, ठीक है। आप देख सकते हैं ये दोनों नाम लिख दिए। यहां पर अब प्रिंट करवा देता हूं। प्रिंट करवाएंगे, हम इसको कॉन्कैटिनेट करवाना चाहते हैं, तो कॉन्कैटिनेट कैसे करेंगे, तो यहां पर हमें लिखना होगा स्ट्रिंग 1 प्लस स्ट्रिंग 2। यहां पर जी छूट गया था तो ये जी लिख लिया मैंने। अब इसको रन करवा देते हैं, तो यहां से इसको रन करवाते हैं, ये हो गया रन, और आप देख सकते हैं दोनों एक साथ आया हुआ है, रितेश और सचिन। क्या तीसरी स्ट्रिंग होगी तो वो भी साथ आ जाएगी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठवीं, जितनी स्ट्रिंग होगी वो साथ आती चली जाएगी। यही तरीका है कॉन्कैटिनेट कराने का, सबसे आसान तरीका है। और भी तरीके हो सकते हैं लेकिन ये सबसे आसान तरीका है, ठीक है। तो यहाँ एक और नाम लिखा मैंने, तो ये 3 हो गया। अब चलिए एक और नाम लिख लेते हैं, तो ये कर देता हूँ स्ट्रिंग 4। ध्यान दीजिएगा, ये लिखा मैंने स्ट्रिंग 4, तो ये हो गया चौथा नाम। और यहाँ पर एक कुंदन दे देते हैं, कुंदन, ये हो गया। अब ये लिख दिया मैंने। अब यहाँ पे क्या करता हूँ, स्ट्रिंग 1 प्लस स्ट्रिंग 2 हो गया। अब स्ट्रिंग 3 कर देते हैं, तो ये कर दिया स्ट्रिंग 3 प्लस करेंगे स्ट्रिंग 4 कर देते हैं, STRING string 4। तो ये चार नाम हमने ले लिए हैं और चारों को कॉन्कैटिनेट करवा रहा हूं। तो यहां से इसको सेव कर देते हैं। तो आप देखेंगे कि ये चारों नाम एक साथ आ रहे हैं, देख सकते हैं कि नहीं। तो ये बहुत आसान है, ठीक है, कॉन्कैटिनेट कराना। उम्मीद करता हूं बात समझ में आई होगी। जो क्लास 12th के बच्चे हैं, अगर इस तरह का सवाल आता है तो आप आसानी के साथ जवाब दे सकते हैं, ठीक है। स्ट्रिंग को कॉन्कैटिनेट इस तरीके से आसानी से कराया जा सकता है। Okay, thank you.